अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel chemistry ETEA online. आज की इस वीडियो में हम लोग MDCAT 2019 के Part3 को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलो स्टार्ट कराते हैं बेटा। इसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है कि which type of reaction take place when carbonyl compound is treated with a mixture of sodium cyanide and acid. जब हम लोग किसी कार्बोनिल कंपाउंड को लेते हैं और सोडियम साइनाइड और एसिड के मिक्सचर के प्रेजेंस में इसको ट्रीट कराते हैं तो कौन सा रिएक्शन होगा? Electrophilic addition, nucleophilic addition, substitution reaction या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो देख तो बेटा, कार्बोनिल कंपाउंड उन कंपाउंड को बोलते हैं जिसमें कार्बन और ऑक्सीजन के दरमियान डबल बॉन्ड हो। लेट सपोज मैं एक कंपाउंड ले लेता हूँ, जैसे सपोज ये हमारे पास फॉर्मल्डिहाइड है। अब ये इसके साथ मैं रिएक्शन करा दूँ, किसके साथ बेटा? सोडियम साइनाइड की प्रेजेंस में। अगर सोडियम साइनाइड के साथ मैं रिएक्शन करा दूँ और एसिड हमारे पास एक कैटलिस्ट का काम करेगा जो इस रिएक्शन को प्रोसीड कर रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि सोडियम पर पॉजिटिव चार्ज और साइनाइड पर नेगेटिव चार्ज होगा। सेम टू सेम सिचुएशन होगा, ये कार्बोनिल ग्रुप हमारे पास पोलर होता है तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव आ जाएगा और कार्बन पर पॉजिटिव। अब आप लोग खुद सोचो बेटा, यहाँ पर जो सी एन हमारे पास है, these are said toward, इसको बोला जाता है कि ये एक न्यूक्लियोफाइल है। तो न्यूक्लियोफाइल आ जाएगा और इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा। तो आप देख सकते हो ओ के लिए मैंने किसको लेकर आया, सोडियम को। यहाँ पर दो हाइड्रोजन अपनी जगह पर और इस कार्बन के साथ कौन जुड़ गया, सी एन जुड़ गया। सी एन हमारे पास क्या था बेटा, सी एन इज न्यूक्लियोफाइल, ये एक न्यूक्लियोफाइल था और ये कार्बन के साथ जुड़ गया। तो कौन सा रिएक्शन हो गया, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो the correct answer is option B. आगे बढ़ते बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लीजिए। सेकंड क्वेश्चन बता रखा है बेटा कि which of the following molecule cis trans isomerism, ऐसा कौन सा मॉलिक्यूल होगा जो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो बेटा बहुत ही सिंपल सा फंडा आपको बता देता हूँ। जब भी हमारे पास जो सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म की बात आएगी तो आप अपने साथ ये फार्मूला नोट कर लीजिए। तो क्या होगा, A B C double bond C B A. अगर इस किस्म का सिस्टम किसी कंपाउंड में पाया गया तो हम बोलेंगे ये हमारे पास सिस और ट्रांस आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो आप देख तो बेटा, पहला कंपाउंड आपके पास देख तो वो हमारे पास क्या है, सी टू एच फोर। इसका मतलब तो चारों के चारों हाइड्रोजन हमारे पास क्या है, वो तो सेम है। तो ये जी आई शो मतलब सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर बी इसमें हमारे पास करेक्ट होगा। तो आप देखते हो किस तरीके से, आप देखते हो ये हमारे पास क्या है, कार्बन कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड हो गया, एक हाइड्रोजन इसके साथ, एक हाइड्रोजन इसके साथ, एक ब्रोमो इसके साथ लगाओ और एक ब्रोमो इसके साथ लगाओ। तो देख सकते हो कि दोनों ब्रोमीन हमारे पास सेम साइड पर आया है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, these are cis to cis. और अगर मान लें कि मैं इसको ऐसे उलट लिख दूँ, ऐसे लिखवा दूँ बी आर और एच, तो ये तो अपोजिट हो गए। तो इसके साथ क्या बन गया बेटा, ट्रांस भी बन गया। और आप देख सकते हो ये हमारे पास हो गया A B C C B A, ये एक सिस्टम इसमें पाया जाता है। तो the correct answer is option B. Option C इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास टेट्राक्लोरोइथेन है और ये वाला हमारे पास क्या है बेटा, अगर इसको देखा जाए तो ये सिस्टम हमारे पास कुछ इस तरीके से मेंशन किया गया है। अब देख तो अगर मैं मेंशन करा दूँ तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, इसके साथ एक हाइड्रोजन है और तीन क्लोरो कनेक्टेड है। तो यहाँ पर भी एक क्लोरो, यहाँ पर भी क्लोरो और यहाँ पर भी एक क्लोरो कनेक्टेड है। तो आप देख सकते हो इसमें हमारे पास ये वाला सिस्टम फॉलो नहीं होता। तो इसमें हम लोग देख सकते हैं तो क्या होगा, A B C C A A, मतलब ये दोनों तो हमारे पास सेम ग्रुप निकल गए। तो इसमें हमारे पास जी आई शो नहीं कर सकता, मीन सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। तो आप देखते हो बेटा आगे क्वेश्चन की तरफ। आगे का क्वेश्चन दे रखा है बेटा कि जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल होता है वो अरेंज होता है असेंडिंग ऑर्डर ऑफ डैश। तो हम सब जानते हैं कि जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल होता है उसको क्या बोलते हैं, these are also said to Moseley periodic table. और मोजले ने पीरियोडिक टेबल को किस बेस पर अरेंज करके रखा था, एटॉमिक नंबर को, एटॉमिक नंबर जेड पर। एटॉमिक नंबर हम जानते हैं किसे कहते हैं कि the number of proton, the number of proton present in the nucleus of an atom. और यहाँ पर दूसरा भी बोल के रखा था कि the number of electron present in the shell. क्या है कि अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रखे हैं न्यूक्लियर नंबर नो, ओके, तो हमारे पास ओवरऑल न्यूक्लियस की बात कर लेंगे। प्रोटॉन नंबर, तो आंसर इज यस, तो correct answer is option B. Atomic mass, mass number नहीं हो सकता। आगे बढ़ते बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कहते हैं कि जो डिस्पोजेबल कप्स होते हैं वो पॉलीमर पॉलीस्टाइरीन से बने हैं। तो ये पॉलीस्टाइरीन क्या चीज़ होगी, पॉलीमाइड होगा, एडिशन पॉलीमर होगा, कंडेंसेशन पॉलीमर होगा या पॉलीस्टर होगा। तो देख तो बेटा पॉलीस्टाइरीन में हम स्टाइरीन एक मोनोमर है उसको मेंशन कर देते हैं। स्टाइरीन हमारे पास क्या है, these are said to vinyl benzene. Vinyl group किसे कहते हैं, C two double one C H को। मीन जब हम लोग इथीन से एक हाइड्रोजन निकाल लेंगे तो ये ग्रुप हमारे पास रह जाएगा इथीनाइल, और इथीनाइल को हम क्या बोलते हैं, this group is called vinyl group. अब इस विनाइल ग्रुप के साथ क्या कर दो बेटा, एक बेंजाइल ग्रुप कनेक्ट कर दो या पिनाइल ग्रुप कनेक्ट कर दो, तो this compound is said to styrene. अब देख तो बेटा क्या होगा, अगर मैं आपके सामने मेंशन कर दूँ तो ये हमारे पास सी बांड सी, यहाँ पर एच ओ एच दो हाइड्रोजन हो गए, एक इधर हमारे पास क्या बेटा एच ओ और एक हमारे पास रिंग कनेक्टेड है, इसको हम क्या बोलेंगे, ये हमारे पास है पिनाइल ग्रुप। अब आप देख सकते हो इसमें हमारे पास पाई बांड है। अगर ये किसी दूसरी यूनिट के साथ बॉन्ड बनाएगा तो आप बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि यहाँ पर इस कंपाउंड में हमारे पास पाई बॉन्ड है और पाई बॉन्ड जिस तरीके से इस मोनोमर में आएगा तो कौन सा बॉन्ड बनाएगा बेटा, वो कौन सा पॉलीमर बनाएगा, एडिशनल पॉलीमर। जब ये बॉन्ड टूट जाएगा तो ये बॉन्ड भी टूट जाएगा होमोलाइटिकल तरीके से, तो इसके साथ बॉन्ड बना देगा, ये फर्दर किसी और यूनिट के साथ, ये फर्दर किसी और यूनिट के साथ। मतलब ये हो गया कि this unit are repeated again and again. तो हमारे पास क्या हुआ, कोई सी भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं बना, तो this type of polymer is said to addition polymer.
आगे बढ़ते बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को दे रखा है, वो क्या कहते हैं कि इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो हेलोजन में प्रेजेंस नहीं होता। तो आप देखते हो बेटा, हम हेलोजन्स को जानते हैं। हेलोजन हमारे पास उस ग्रुप को बोलते हैं, हेलो मीन साल्ट और जेन मीन बेटा फॉर्मर, तो मीन साल्ट प्रोड्यूसर या salt former is said to halogen. वो क्या था, फिल्म की बात इधर आना, तो mean fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. तो आयोडीन है, क्लोरीन है, फ्लोरीन है, पर ये आयरन नहीं है, क्योंकि एफ ही रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा आयरन को, जो लैटिन में हम इसको बोलते हैं फेरम, जो कि ट्रांजिशन एलिमेंट है। तो ये हमारे पास option D is the correct one. अब आगे बढ़ते बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि इनमें से हमारे पास कौन सा एलिमेंट आइसोटोप है। तो बेटा आइसोटोप के बारे में आप अच्छे खासे से जानते हो। आइसोटोप क्या होता है, atom of the same element having same atomic number but different mass number. Mean atomic number क्या होगा, वो सेम होगा, पर मास नंबर क्या होगा, वो डिफरेंट होगा। तो चलो अब देखते हैं आपके सामने क्या रिप्रेजेंट किया है। एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर सेम है, ऑप्शन ये नहीं हो सकता। एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, मास नंबर डिफरेंट है, ये नहीं हो सकता। एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर डिफरेंट है, यही यही हमारे पास करेक्ट आंसर है। तो option C is correct one. और इसमें एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, मास नंबर सेम है, ये तो आइसोबार हो गया। तो mean the correct answer is what बेटा, ऑप्शन सी। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।